हेलो स्टूडेंट्स आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है स्टूडेंट्स आज हम शिक्षा निदेशाले की तरफ से दी जाने वाली कार्य पत्रक नमबर 22 करेंगे जो की क्लास 8 की है और सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान ये वर्कषिट 14 डिसेंबर 2020 की है तो आएए शुरू करते हैं आज की वर्कषिट वर्कषिट शुरू करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो आएए देखते हैं आज की वर्कषिट पार्ट पांच जब जनता बगावत करती है अठारो सो सतावन और उसके बाद सैनिक विद्रोहत जन विद्रोहत बन गया अठारवी सदी के मध्य में राजाओं और नवाबों की ताकत छिनने लगी थी उनकी सत्ता और सम्मान दोनों ही खतम होते जा रहे थे पिछली वक्षिट में हमने देखा था कि अठारवी सतापदिया सदी के मध्य तक क्या हो था जितने भी राजा थे और नवाब थे उनकी ताकत छिनने लगी थी और उनकी सत्ता और सम्मान दोनों ही क्या होते जा रहे थे खतम होते जा रहे थे अवद पर हुए कबजे से सिपाही गुसे में थे उनके भीतर गहरा विश्वाश भर गया था अवद पर जब अंग्रेजों ने कबजा कर लिया था जबरदस्ती कबजा कर लिया था जिससे कि क्या हो था वहां के जो सिपाही थे वे गुस्से में थे उनके बीतर गहरा एविश्वाश भर गया था उन्हें लगता था कि अंग्रेज सरकार हिंदू और मुसल्मानों के धरम को नस्ट करने पर अमादा है इस पर देखो जो अंग्रेजों थे उन्होंने ये बोला था कि जो भी इसाई धरम को अपनाएगा उसे प्रोपर्टी उसे रखी जाएगे येने बहुत जादा इसाईयों को क्या दिया जा रहा था उनको परमोशन किया जा रहा था इसाई धरम का तो इससे क्या हुआ था जो हिंदू थे उनको लग रहा था कि हिंदू और मुसलमानों को लग रहा था कि उनके धरम नस्ट करने पर अंग्रेज क्या है अमादा है वो ये बात दो इफाल गए कि जो है राइफल वो यूज कर रहे हैं जो सिपाही राइफल यूज कर रहे वो क्या है गाय हूए और सुवर की चर्बी से का लेब चड़ाया गया इसे हर एक रेजमेंट में उठेजना का मोहल बन गया इसे सब में क्या हो सब excited होगे कि ऐसा हम नहीं कर सकते क्योंकि हिंदू और मुसल्मान ये सब बातों को उनको सविकार नहीं था क्योंकि उसे जो राइफल थी उसे मुह से खोलना पड़ता था जिससे कि उनके धरम पर बात आ रही थी कि विद्रों की शुरुआत युवा सुपाही मंगल पांड़े सबसे किस ने की थी मंगल पांड़े ने की थी शुरुवात मंगल पांडे के थूए गई थी और 29 मार्च 1857 को उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था बैरकपूर के पश्युम बंगाल के मंगल पांडे थे और उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था कुछ दिनों बाद 9 माई को मेरच में 85 सिपाईयों को फोजी के अभ्यास से इंकार करने के कारण नोकरी से निकाल दिया गया और अफसरों का हुकम नया मानने के कारण 10 साल की सजाबी दी गई अफसरों का हुकम नैमानने के करने अगले ही दिन 10 मई को सिपाईयों ने मेरट की जेल में धावा बोलकर वहां बंद सिपाईयों को अजाद करा लिया अगले ही दिन 10 मई को रात को सिपाईयों की एक टोली घोड़ों पर सवार होकर अंधेरे दिली की तरफ पहुंची अब सुवेत उन्हों ने किया कि एक टोली उनकी दिली पहुंची जैसे ही उनकी आने की कबर फैली दिली में तैनाथ टुकडियों ने भी बगावत करती है अ जो दिली में मुझूद थी सैनिकों की टुकडियों उन्होंने भी बगावत कर दी सिपाईयों ने बादुर्शा जफर को अपना नेता गोशित कर दिया बादशा को सिपाईयों की ये बात माननी पड़ी उन्होंने देशवर के मुख्याओं और शाषकों को चिठी लिखक तो इस समर्सन से जो चोटे शाषक और बड़े शाषक थे मुगल शाषक थे उनको ये लगा कि अगर मुगल बादशा दुबारा शाषन स्थापित कर लेगा तो ये दुबारा इलाके शाषन बेफिक्र होकर चलाएंगे तो उन्हें लगा कि अगर मुगल शाषक वापस अ पैसे फैने लगी अंग्रेजों को इन घटनाओं की उम्मीद नहीं थी उन्हें लगता था कि जो कार्तुस के मुद्दे वाली बात है वो उथल पुथलों के कुछ समय बाद शांत हो जाएगी लेकिन बाश्चा के समर्थन क्योंकि बाश्चा का इसको क्या हुआ था समर्थन मिल गया था इसके बाद क्या हो इसती रातों रात बदल गई दिली से अंग्रेजों के पैरुखणने के एक हफते बाद विद्रों का शिल्चला शुरू हो गया एक के बाद एक हर एक रेजिदेंट सिपाईयों ने विद्रों शुरू कर दिया वे दिली कानपूर लखनओ जैसे मुख्य बिंदों से दूसरी टुकडियों को साथ देने से निकल पड़े। उसे लोहा लेने के लिए तैयार हो गए थे। जार सैनिकों की फोस तयार किया अंग्रेजों के खिलाफ उसका नेतर रतुफ किया और बेटी शाशन किया उनके राज्यकों पर शाशन पर नियंतर कर लिया था। बरेली के सिपाई बक्त खान ने लड़ाकों की एक विशार टुकडि के साथ दिली और कूच किया वै इस बगावत के मुख्य व्यक्ति साबित हुए बिहार के एक पुराने जमिदार कुमर सिहने भी विद्रोस सिपाईयों का साध्य और महीनों तक अंग्रेजों से लड़ लड़ी तमाम इलाकों में नेता और लड़ाकों के युद ने हिस्सा ले रहे थे तो पीटां यहां आप देखो इतने सारे एक्जांपल दिये गए हैं कि कौन-कौन कब-कब युद जैसे 1857 की करांती शुरूई तो धीरे-धीरे कैसे सब लोग इसके अंदर इन्वोल्व ह अब हम करते हैं इसके प्रशन उत्र बिटा देखें क्या दिया गए प्रशन में प्रशन नंबर वन 1857 की विद्रो के क्या कारण थे विद्रो के प्रमुक्स थलो और उनसे संबंधित नेताओं के नाम लिखिए तो आईए करते हैं प्रशन नंबर वन देखते हैं बिटा अ इसलिए रहा रहते जिस्ते वह नराज थे अंग्रेजों की कई नितिया हिंदु और मुसल्मान के धर्म की विरुथ थी अवद की कबजे से सिपाई गुसे में थे जो अवद पर कबजा कर लिया था उससे जो सिपाई थे वो गुसे में थे और उनमें एविश्वाश भरता जा रहा था और एंफिल्ड राइफल के कार्थूसों पर गाए और सुवर की चर्बी के लेप से सिपाई ही नरास थे सबसे मुख्या कारण यही था कि एंफिल्ड राइफल में जो कार्थूस पर गाए और सुवर की चर्बी का लेप था उसके कारण जो सिपाई थे वो नारास थे उन्होंने काया कि मुख्ये जगाओं के नाम बताओ उ उनके नेताओं के नाम बताओ जो इसमें involved थे तो देखि परेली सिपाही बक्त खान उसके बाद है बिहार कुंवर सिंग और कांपुर नाना सहाब यह सब आप लिख लिजगा और याद कर लिजगा इनको ठीक है अब हम करते हैं है प्रेशन नंबर 2 में मुगल समर्ध विद्रोहियों के समर्थन के लिए क्यों तैयार हो गये थे ? प्रशाशन नमबर टू अपने राज्यों को अंग्रेजों के नियंतरण से बचाने के लिए चोटे शाश को रजवाडो रजवाडो को यह लगता था कि अगर मुगल बाशाट दुबारा शाशन स्थापित कर ले तो वे दुबारा अपने इलाकों को पर शाशन बेफिक्र होकर चलाने लगेंगे तो यह है बेटा अंसर नमबर टू का देखो क्या हो था अंग्रेजों क अगर मुगल शाशक वापस आ जाएगा तो क्या होगा अंग्रेजों से अपने राज्यों को छुडा लेंगे और इसके लावा जो छोटे शाशक थे उनको यह लगने लगा कि अगर मुगल बाशाट दुबारा शाशन स्थापित कर लेगा तो वे अपने इलाकों से शाशन जब भादुशा जफण ने इसको समर्थन दिया तो सैनिक विद्रोह था उसको किस परकार बल मिला तो देखिए यहां से इसका अंसर हो जाएगा बेटा बाशा के समर्थन में और तीन हैं से कर लिजएगा बाशा के समर्थन के बास त्री रातों रात बदल गई दिली से अ पड़े उनकी देखा देखी कसबो गाउं के लोगों ने बगावत की रस्ते पर चरने लगे वे स्थानिये नेताओं जमीदार और मुख्याओं के पिछे संगठित हो गए ये लोग अपनी सत्ता स्थापित करने और अंग्रेजों से लोहा लेने को तयार हो गए थे ठीक है त हम करते हैं प्रेशन नंबर चार कलपना कीजिए कि आप कंपनी के सेना के सेना सिपाही है विद्रों के बारे में अपने विचार लिखिए तो आप अगर कंपनी के सिपाही होते तो आपका क्या विचार होता तो आईए करते हैं इसका अंसर हम देखिए बेटा अंसर नंबर अगर मैं कम्पनी की सेना में सिपाई होती तो मैं अपने देश की सिपाई और लोगों का समर्थन करती और अंग्रेजी अफसरों को समझाने का प्रयास करती कि भारती और उनके अधिकार वे इलाके वापिस दिये जाएं तो अगर मैं कम्पनी की सिपाई होती तो मैं भारती लोगों का इस समर्थन करती बेटा और जो अंग्रेजी अफसरते उनको इस समझाने का प्रयास करती कि उनके जो भारतियों के जो दिकार है उन्हें वापस दिये जाए उनके इलाके जो है उन्हें वापस दिये जाए तो बेटा आज की वक्षिट कंप्लीट होती है किजिए और शेर किजिए. Thank you students.